अस्सलाम वालेकुम, मैं नुमान, आप देख रहे हैं techhoz. तो भाई फाइनली टाइम आ चुका हुआ है Samsung Galaxy Z Flip 3 को अनबॉक्स करने का। लेकिन आप लोगों को पहले मैं गिवअवे के बारे में बता दूं, कल आप लोगों के लिए लाइव सेशन के अंदर जो गिवअवे था, क्योंकि लाइव सेशन के अंदर इंटरनेट का मसला हो गया था तो वहां से हम लोग गिवअवे को पिक नहीं कर सके। आप लोग इस वीडियो के नीचे कमेंट कर दीजिएगा और इंस्टाग्राम के ऊपर आ जाइएगा, आप लोगों को सारी की सारी अपडेट्स वहाँ पर मिल जाएंगी। samsung का पावर बैंक है 10,000 mAh का, काफ़ी अच्छा पावर बैंक है जिसको मैं पर्सनली तौर पर भी यूज़ करता हूँ, तो पार्टिसिपेट करना काफ़ी ज़्यादा ईजी है। अब इसको अनबॉक्स करने से पहले दो चीज़ों को मैं लाजमी तौर पर मेंशन करना चाहूँगा जो कि samsung ने Z Fold और Z Flip के साथ किए हैं। मतलब कि ये जो थर्ड जनरेशन आई है ना, पाकिस्तान की जो मार्केट है स्पेसिफिकली अगर हम लोग उसको देखते हैं, अगर हम लोग फर्स्ट ऑफ ऑल बात करते हैं प्राइस की, तो इन दोनों स्मार्टफोन्स की जो प्राइस आई है पाकिस्तान के अंदर, मुझे लगता है कि वो सबसे ज़्यादा कम आई है, क्योंकि अगर हम लोग डॉलर के रेट के ऊपर देखते हैं तो वो उतनी ही प्राइस बन रही है जितनी पाकिस्तान के अंदर रखी गई है। अगर हम लोग डायरेक्ट कन्वर्जन करते हैं, मतलब ये है कि जो टैक्सेस थे वो samsung ने नहीं लगाए इन डिवाइसेस के ऊपर, samsung ने PTA वगैरह को पता नहीं कौन कौन से टैक्सेस को पे किया है, तो जो प्राइस आई है मुझे लगता है कि पाकिस्तान के अंदर सबसे ज़्यादा एग्रेसिव आई है पूरी दुनिया को अगर हम लोग देख लेते हैं, और पाकिस्तान के अंदर जो फ्लैगशिप फ़ोन्स आ रहे हैं उनके कंपैरेटिवली तो भाई सबसे बेस्ट प्राइस आई ही आई है, तो इसके लिए samsung को लाजमी तौर पर क्रेडिट देना चाहिए। इसके अलावा प्लस samsung ने अपनी एक नई सर्विस को पाकिस्तान के अंदर इंट्रोड्यूस करवाया जो कि इससे पहले किसी और ब्रांड की तरफ से हमें देखने को नहीं मिली, जो कि है samsung का ट्रेड इन प्रोग्राम। अब इसके अंदर सीन ये है कि आप लोग samsung की या फिर इवन के आईफोन्स को भी दे के samsung की कोई भी लेटेस्ट डिवाइस को बाय कर सकते हो। आप लोगों के साथ इसके रिलेटेड जितनी भी डिटेल है मैं एक डिफरेंट वीडियो के अंदर शेयर करूंगा, तो आप लोग लाजमी तौर पर स्टे ट्यून कीजिएगा। इसका बहुत ज़्यादा फायदा होने वाला है samsung के फैंस को, हर साल वो अपनी डिवाइस को अपग्रेड कर सकेंगे ईजिली। अब जल्दी से हम लोग इस स्लिम स्मार्ट बॉक्स को ओपन करते हैं और भाई देखते हैं कि कौन कौन से कंटेंट्स को प्रोवाइड किया गया। सबसे पहले बॉक्स के ऊपर लगी हुई मैं पैकिंग को रिमूव कर लेता हूँ। तो हम लोग जैसे ही पैकिंग को रिमूव करते हैं तो हमें बाहरी वारंटी कार्ड देखने को मिल जाता है। इसके अलावा एक पूरी गाइड प्रोवाइड की गई है कि आप लोगों ने ई वाउचर को किस तरह क्लेम करना है। इसके बाद अगर हम लोग बॉक्स के फिजिकल ओवरव्यू की बात करते हैं तो फ्रंट के ऊपर आप लोग देख सकते हो कि हमें जो डुअल टोन के अंदर डिजाइन है वो प्रोवाइड किया गया। यहाँ पर Z को मेंशन किया गया और जो Z है उसका जो कलर है वो लेवेंडर कलर है और इसके अंदर जो डिवाइस है वो भी लेवेंडर कलर के अंदर ही है। अगर हम बात करते हैं राइट साइड की तो samsung की ब्रांडिंग है, टॉप साइड के ऊपर PDA के वेरिफिकेशन का स्टिकर है, लेफ्ट साइड के ऊपर Galaxy Z Flip 3 5G को मेंशन किया गया और यहाँ पर भी जो कलर है वो लेवेंडर कलर ही है। अगर हम बात करते हैं नीचे वाली साइड की तो यहाँ पर हमें स्टोरेज के बारे में डिटेल मिल जाती है। 8 GB की रैम है, 256 GB की इंटरनल स्टोरेज है, मेड इन वियतनाम को मेंशन किया गया और बहुत जल्द होप्स हो कि यहाँ पर मेड इन पाकिस्तान भी आ जाएगा। बैक वाली साइड के ऊपर भी हमें कुछ जो नॉर्मल टाइप की यूजलेस टाइप की हमारे लिए डिटेल है वो मिल जाती है। जल्दी से मैं सील्स को रिमूव कर लेता हूँ, सील्स को कट कर लेता हूँ, उसके बाद हम लोग इसके बारे में बात करते हैं। ओके जी, तो बॉक्स को ओपन करते ही टॉप के ऊपर हमें मिल जाती है हमारी डिवाइस। इसको हम लोग करते हैं एक साइड के ऊपर। इसके नीचे एक बुकलेट पड़ा हुआ है जिसकी बाहर वाली साइड के ऊपर सिम इजेक्शन पिन को प्रोवाइड किया गया है। अगर हम बुकलेट की अंदर वाली साइड की बात करते हैं तो आप लोगों को Type C to type C cable देखने को मिल जाती है, जिसके थ्रू आप लोग चार्जिंग और डाटा ट्रांसफर करोगे। इसके अलावा जो यूज़र मैनुअल है वो भी हमें इसके अंदर प्रोवाइड कर दिया गया। ज़्यादा चीज़ें हमें मिलेंगी नहीं बॉक्स के अंदर। इन सारी चीज़ों को साइड के ऊपर करके हम लोग आते हैं हमारी डिवाइस की तरफ। तो डिवाइस के ऊपर एक रैपिंग हुई है जिसके ऊपर किसी किस्म की कोई भी चीज़ को मेंशन नहीं किया गया। इसको रिमूव कर लेते हैं हम लोग। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं फ़ोन को पावर ऑन कर लेता हूँ। जितनी देर के अंदर हमारा फ़ोन पावर ऑन हो रहा है उतनी देर के अंदर अगर हम लोग फिजिकल ओवरव्यू की बात करते हैं तो राइट साइड के ऊपर पावर बटन है, उसके अंदर फिंगरप्रिंट स्कैनर को इंटीग्रेट किया गया है, उसके ऊपर वॉल्यूम रोकर कीज़ हैं और राइट साइड के ऊपर चार जो एंटीना के बैंड्स हैं वो मुझे नजर आ रहे हैं। टॉप साइड के ऊपर हमें सेकेंडरी माइक प्रोवाइड किया गया और टॉप साइड के ऊपर भी दो एंटीना के बैंड्स मौजूद हैं। लेफ्ट साइड की बात कर ली जाए तो लेफ्ट साइड के ऊपर हमारी सिम ट्रे मौजूद है, यहाँ पर भी चार एंटीना के बैंड्स मौजूद हैं और नीचे वाली साइड के ऊपर हमारा जो मेन फायरिंग स्पीकर वो मौजूद है, साथ में चार्जिंग की पोर्ट है और दो जो मेन माइक्स हैं वो अवेलेबल हैं और नीचे वाली साइड के ऊपर भी दो एंटीना के बैंड्स हैं। यहाँ पर मैं फ़ोन को एक्टिवेट कर लेता हूँ, साथ में आप लोगों को बता देता हूँ क्योंकि भाई ये वाली जो डिवाइस है ये 5G के साथ आती है और इसकी कनेक्टिविटी काफ़ी ज़्यादा है, तो इसलिए हमें इतने ज़्यादा एंटीना के बैंड्स प्रोवाइड किए गए हैं। अब इस फ़ोन का भी जो सेट का पूरा प्रोसेस है वो सेम ही है samsung के दूसरे फ़ोन जैसा, लेकिन यहाँ पर आप लोगों को एक एक्स्ट्रा स्टेप मतलब कि एक एक्स्ट्रा स्क्रीन मिलती है जहाँ पर उन लोगों ने जो प्रोटेक्शन वगैरह हैं उनको मैंशन किया हुआ है। ओके जी, तो फाइनली हमारा Samsung Galaxy Z Flip 3 यहाँ पर एक्टिवेट हो चुका हुआ है। इसको एक्टिवेट करते ही जो काम मैंने पहले किया भाई वो यही था, इसको मैंने फोल्ड और अनफोल्ड किया, काफ़ी देर तो मैं यही काम करता रहा हूँ। और ये वाली डिवाइस मुझे काफ़ी ज़्यादा स्टर्डी और काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग फील हो रही है। उसकी रीज़न ये है कि samsung ने इसकी ड्यूरेबिलिटी को बहुत ज़्यादा इंप्रूव कर दिया हुआ है। इसका जो जेरी रिग एवरीथिंग के ऊपर मैं ड्यूरेबिलिटी टेस्ट है वो भी देख रहा था, तो भाई उसने फुल जोर के साथ इसको ऐसे मोड़ने की कोशिश की, लेकिन भाई इसको किसी किस्म का कोई भी डैमेज नहीं हुआ। मैं यहाँ पर जोर तो नहीं लगा रहा, मैं तो प्रिटेंड ही कर रहा हूँ। उसकी रीज़न ये है कि samsung ने, अगर हम लोग फ्रंट की बात कर लेते हैं ना, तो यहाँ पर जो स्क्रीन लगाई है उसके अंदर 80% तक जो ड्यूरेबिलिटी है उसको इंप्रूव किया गया। अगर हम लोग प्रीवियस जनरेशन वाले फोल्ड्स की बात करते हैं, मतलब कि ये वाली जो स्क्रीन है 80% ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। और यहाँ पर जो क्रीज है ना वो मुझे इतनी ज़्यादा फील नहीं हो रही, मतलब कि आप लोगों को ऑलमोस्ट ये इग्नोर आप कर सकते हो। जब आप फिंगर मतलब मूव करते हो ना तो थोड़ी सी फील होती है, इसको भी काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव किया गया। अगर हम बात करते हैं बैक साइड की, तो बैक साइड के ऊपर ये जो पूरा पैनल है ना, यहाँ पर गोरिल्ला ग्लास विक्टस की प्रोटेक्शन मिलती है, जो कि आपको पता है कि आज का लेटेस्ट कैटेगरी का सबसे एडवांस ग्लास है, इससे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कोई भी ग्लास मौजूद नहीं है। और इसकी ये वाली जो हिंज है और इसका जो फ्रेम है, यहाँ पर आर्मर्ड एल्यूमिनियम को यूज़ किया गया है, जो कि मिलिट्री ग्रेड की एक एल्यूमिनियम है। इसके दो फायदे हमें मिलते हैं, एक तो ये काफ़ी ज़्यादा ड्यूरेबल है और काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, और दूसरा फ़ायदा इसका ये है कि इसका वेट काफ़ी ज़्यादा कम है। इसी रीज़न की वजह से ये वाली जो डिवाइस है इसका जो वेट है as compare to last generation की वो कम है। तो ड्यूरेबिलिटी के मामले के अंदर भाई samsung को पूरे के पूरे पॉइंट्स ही जाते हैं। और ये एक फोल्डिंग डिवाइस है, इस चीज़ को हम लोग भूल नहीं सकते, मतलब फोल्डिंग होते हुए इसकी जो ड्यूरेबिलिटी है वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। एक और चीज़ जिसको मैं लाजमी तौर पर मेंशन करना चाहूँगा जो कि एक यूनिक पॉइंट है, वो है भाई IPX8 की रेटिंग। ये वाली जो डिवाइस है ये फोल्ड भी होती है, आप छोटी भी कर सकते हो और ये वाटर प्रूफ भी है। इसके अंदर मूविंग पार्ट्स हैं, स्टिल samsung ने इसको वाटर प्रूफ कर दिया हुआ है। मुझे लगता है कि samsung ने अपनी जितनी भी इंजीनियरिंग एक्सट्रीम लेवल की थी ना वो इसके ऊपर लगा दी हुई है और प्लस जो फोल्ड 3 है इसी की हम बात करें तो वो भी इसके अंदर शामिल ही है। तो आप इस डिवाइस को अगर अंडर वाटर यूज़ करना चाहते हो तो डेफिनेटली कर सकते हो, या फिर आपकी डिवाइस अगर नीचे पानी वगैरह के अंदर गिर जाती है तो वहाँ पर भी किसी किस्म का कोई भी मसला नहीं आएगा। अगर हम लोग बात करते हैं इसकी स्पेसिफिकेशंस की, अब जो स्पेसिफिकेशंस हैं वो आप लोगों के साथ मैं पहले भी शेयर कर चुका हूँ। हम लोग स्टार्ट करते हैं फ्रंट वाले डिस्प्ले के साथ। तो 6.7 इंचेस का AMOLED display है, सुपर AMOLED display है। samsung के जो डिस्प्ले होते हैं वो सुपर AMOLED होते हैं। 120 Hz का अडाप्टिव सिंक टेक्नोलॉजी वाला रिफ्रेश रेट वाला डिस्प्ले है। इसके अंदर आप लोगों को जो वेरिएबल जो रिफ्रेश रेट है वो मिल जाते हैं। अब एक चीज़ आप लोगों को बताऊँ जो मुझे सबसे ज़्यादा इसके अंदर अच्छी फील आती है, मतलब कि एक जो मैं चीज़ काफ़ी देर करता रहा हूँ, हम लोग यहाँ से जो प्ले स्टोर है उसको ओपन कर लेते हैं। यहाँ पर जब भी कोई पेज ओपन हुआ होता है ना, आप लोग जब उसको मूव करते हो तो ये वाला जो पार्ट होता है ना, यहाँ पर देखने में काफ़ी ज़्यादा मज़ा आता है, मतलब कि काफ़ी रियलिस्टिक टाइप की जो चीज़ एक्चुअल में फ्लूइड टाइप की मूव करी उस किस्म की वाइब आती है। अब ये वाली चीज़ मैं वर्ड्स के अंदर एक्सप्लेन नहीं कर सकता, आप एक्चुअल में samsung स्टोर्स के ऊपर जाकर इसको एक्सपीरियंस कर सकते हो। samsung के जितने भी स्टोर्स हैं 200 से ज़्यादा सभी स्टोर्स के ऊपर ये वाली जो डिवाइसेज हैं वो डिस्प्ले के ऊपर लगी हुई हैं। तो डिस्प्ले ये जो फ्रंट वाला भाई वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। अगर हम बात करते हैं फ्रंट वाले कैमरे की, तो फ्रंट के ऊपर हमें मिल जाता है 10 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा। अब जब आप लोग कैमरा को ऑन करते हो ना, इसको थोड़ा सा मूव करते हो तो इसके दो पार्ट्स हो जाते हैं, मतलब कि जो डिस्प्ले आ रहा होता है वो ऊपर आ रहा होता है, जो कंट्रोल होते हैं वो नीचे आ जाते हैं। यहाँ पर मैं एक सेल्फी को ले लेता हूँ। ओके जी, तो मैंने पिक्चर को क्लिक कर लिया हुआ है। भाई जो क्वालिटी निकल के आ रही है वो टोटली तौर पर फ्लैगशिप लेवल की ही है, क्योंकि ये फ्लैगशिप फोन है, इसके अंदर मुझे किसी किस्म की कोई भी कमी नज़र नहीं आ रही। तो इसके कैमरास को हम लोग डेफिनेटली टेस्ट आउट करेंगे। और इसके फ्रंट वाले कैमरे के अंदर आप लोगों को जो पोर्ट्रेट मोड और जो अल्ट्रा वाइड का एक फीचर है वो भी देखने को मिल जाता है। अगर हम लोग बात करते हैं फ्रंट के ऊपर वीडियो की क्वालिटी की, तो फ्रंट वाले कैमरे के साथ आप लोग जो 4K की वीडियो इसको रिकॉर्ड कर सकते हो 60 FPS के ऊपर, तो इसको भी हम लोग डेफिनेटली चेकआउट करेंगे। इसके बाद अगर हम लोग मूव करते हैं इसके बैक वाले कैमरास के ऊपर, तो बैक साइड के ऊपर आप लोगों को दो कैमरास मिल जाते हैं, 12 मेगापिक्सल का वाइड एंगल सेंसर और 12 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड सेंसर है। वाइड एंगल सेंसर के अंदर में जो एक वो होती है ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन वो भी मिल जाती है, लेकिन इसके बैक वाले कैमरा स्पेशल हैं ही हैं, लेकिन प्लस हमें साथ में ये जो कवर स्क्रीन प्रोवाइड की गई है 1.9 इंचज़ की, ये इस बैक वाले कैमरे के सेटअप को और भी ज़्यादा स्पेशल कर देती है, क्योंकि जो बैक वाले कैमराज हैं उनको आप लोग यूज़ कर सकते हो सेल्फीज वगैरह को लेने के लिए। और एक चीज़ मेरे माइंड के अंदर जो मुझे सबसे बेस्ट यूज़ लगता है ना, कि इस स्मार्टफोन को आप लोग व्लॉगिंग के लिए भी यूज़ कर सकते हो, मतलब ऐसे होल्ड करके और ऐसे आप लोगों को प्रीव्यू भी आ रहा होगा और आप लोग अच्छी तरह ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन के साथ 4K के अंदर व्लॉगिंग कर सकते हो। और इसकी ये वाली जो कवर स्क्रीन है इसके और भी काफ़ी ज़्यादा यूजेज हैं, आप लोग यहाँ पर नोटिफिकेशन वगैरह को सेट कर सकते हो, आप लोग जो ईमेल्स हैं उनको चेक कर सकते हो, या फिर क्लॉक वगैरह सारी चीज़ें एडजस्ट कर सकते हो। इसका मैं फुल रिव्यू जब करूंगा तो उसके अंदर आप लोगों को सारे जो इसके यूजेज हैं उनके बारे में बताऊंगा। लेकिन ये वाला जो कॉम्बिनेशन है ना, मुझे लगता है कि ये एक गेम चेंजिंग है जब हम लोग इसको कंपेयर करते हैं किसी भी नॉर्मल फ़ोन फ्लैगशिप के साथ, क्योंकि भाई एक तो आप लोगों को सारे के सारे फीचर्स मिल रहे हैं नॉर्मल फ्लैगशिप फ़ोन वाले, प्लस ये फोल्ड होकर छोटा हो जाता है और जब इस पोजीशन के अंदर होल्ड करते हैं ना भाई, जो वाइब आती है ना वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी आती है। ये आप लोग samsung के स्टोर्स के ऊपर जाकर, यहाँ पर मैं दोबारा प्लग इन कर देता हूँ, इसको एक्सपीरियंस कर सकते हो। ये काम samsung ने काफ़ी ज़्यादा अच्छा किया। पाकिस्तान के अंदर जहाँ भी कोई भी samsung का स्टोर है, हर जगह के ऊपर आप लोगों को फ्लिप 3 और फोल्ड 3 मिल जाएगा भाई, आप सब चीज़ों को जाकर अच्छी तरह एक्सपीरियंस कर सकते हो। तो हम लोगों ने जो कवर स्क्रीन है उसकी भी बात कर ली, बैक वाले जो कैमराज हैं उनके अंदर आप लोगों को सारे के सारे फीचर्स मिल जाते हैं, night mode, ultra wide, 4K video का ऑप्शन है, तो उनको भी हम लोग डेफिनेटली चेक करेंगे, उनके बारे में भी आप लोगों को फुल रिव्यू के अंदर मैं एक्सप्लेन करूंगा। बात कर लीजिए इस स्मार्टफोन के प्रोसेसर की, इसके इंजन की, तो इसके अंदर में प्रोवाइड किया गया स्नैपड्रैगन 888 का प्रोसेसर, जो कि अगेन samsung ने एक हिट मारी है यहाँ पर, एक्सिनोस को नहीं लगाया samsung ने भाई, कोई कमी छोड़ी नहीं है ना। Snapdragon 888 main flagship high end के इस वक्त का प्रोसेसर है, परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा तेज़ है, काफ़ी ज़्यादा क्विक है, सारी की सारी जो चीज़ें हैं वो भाई काफ़ी ज़्यादा अच्छी तरह निकल के आ रही हैं। मतलब इसके अंदर मैंने PUBG को इंस्टॉल कर लिया हुआ है, आपको मैं बहुत जल्द जो PUBG का फुल रिव्यू है इस चैनल के ऊपर प्रोवाइड करूँगा। परफॉर्मेंस के मामले के अंदर भी कोई किसी किस्म का इशू मौजूद नहीं है। बात कर लीजिए अब बैटरी की, जिसके अंदर भी मिलती है 3300 mAh की बैटरी, साथ में 25 वाट की samsung की इस वक्त की जो फास्ट चार्जिंग है वो मौजूद है। बैटरी को मैं लाजमी तौर पर टेस्ट आउट करना चाहूँगा, लेकिन अभी तक मैंने जो टेस्ट देखे ना ऑनलाइन, भाई बैटरी इसकी काफ़ी ज़्यादा कमाल है, काफ़ी अच्छी तरह ऑप्टिमाइज की है। बात कर लीजिए कुछ दूसरी चीज़ों की, तो आप लोगों को side mount fingerprint scanner provide किया गया, जिसकी जो परफॉर्मेंस है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। फ्रंट के ऊपर फेस ID का ऑप्शन भी मौजूद है। इसके अलावा ये वाली जो डिवाइस है एंड्रॉइड 11 के साथ आती है, साथ में samsung का जो One UI 3.0 वो मिल जाएगा। और One UI जो 4.0 आ रहा है ना, उसके बारे में हम लोगों ने टेक शो के अंदर बात की थी, वो आप लोग लाजमी तौर पर देखिएगा, वो भी काफ़ी जल्द जब भी रिलीज़ होगा तो आपको बहुत जल्द अपडेट देखने को मिल जाएगी। तो मेनली तौर पर हम लोगों ने इन्हीं सारी चीज़ों को इस वीडियो के अंदर कवर करना था। अब ये वाला जो स्मार्टफोन है ना, इसके अंदर भाई काफ़ी ज़्यादा चीज़ें टेस्ट आउट करने के लिए, उनको मैं डेफिनेटली इन डेप्थ जाकर टेस्ट करूंगा और मेरा जो एक्सपीरियंस होगा वो आप लोगों के साथ में शेयर करूंगा। आप लोगों को अगर किसी किस्म का कोई भी क्वेश्चन हो इस स्मार्टफोन के रिलेटेड तो आप लोग डेफिनेटली पूछ लीजिएगा। अब इसके अंदर में फ्लेक्स मोड भी मिल जाता है, आप लोग वो भी यूज़ कर सकते हो, उसको भी मैं टेस्ट आउट करना चाहूँगा। आप लोग इसको ऐसे स्टैंड करके वीडियो कॉल्स वगैरह कर सकते हो, आपको स्टैंड लेने की ज़रूरत नहीं है, ट्राइपॉड लेने की ज़रूरत नहीं है। व्लॉगिंग के लिए आप लोग इसको इस तरह यूज़ कर सकते हो। तो भाई ये काफ़ी एक क्रेजी फुल ऑन एक यूनिक टाइप का पैकेज है। ये वाली जो चीज़ है ये एक्सपीरियंस करने से ही आपको पता चलेगी। तो samsung के स्टोर जिंदाबाद, चेक कर लीजिएगा जाकर, और आप लोगों को सारी की सारी इन्फॉर्मेशन भी मिल जाएगी। ट्रेडिंग अगर आप कोई डिवाइस करना चाहते हो तो डेफिनेटली कर सकते हो। वीडियो को खत्म करते हैं, लाइक कर दीजिएगा। जाने से पहले आप लोगों के क्वेश्चंस को कमेंट कर दीजिएगा। गिवअवे के अंदर पार्टिसिपेट करने के लिए नीचे कमेंट करके इंस्टाग्राम के ऊपर आ जाइएगा, ताकि आप लोगों को सारी की सारी अपडेट्स मिल जाएँ। और चैनल के ऊपर नया सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा।